बैंक ओब बड़ोदा जीरो बाइलेंस सेबिंग अकाउंट सो दोस्तों आप घर बैठे बैंक ओब बड़ोदा में अपना जीरो बाइलेंस सेबिंग अकाउंट किस तरह से ओपिन कर सकते हैं इस account को open करने के लिए आपके पास कौन-कौन से document होने चाहिए और किन-किन terms and condition को follow करके आप घर बैठे, बैंक को बढ़ोदा में अपना zero balance saving account किस तरह से खुलवाने के लिए eligible हो सकते हैं और सबसे important बात इस account को open करते ही हम लोगों को तुरंत account number, IFSC code, checkbook, ATM card ये सारी चीजे हमें कैसे मिलती हैं इन सारी वातों को आज हम लोग इसी वीडियो में आगे जानेंगे तो आए जानते हैं तो इस account को open करने के लिए आपको इस वीडियो के description box में एक link दिया गया है वहाँ पे आपको simply click करना है दोस्तो आप जैसे इन link पे click करोगे तो आप बैंको बढ़ोदा के official website में खुल के सामने आ जाओगे तो आईए वीडियो start कर लेते हैं तो दोस्तो अब आपके सामने तीन column यहाँ पे खुल के आ चुका है दोस्तो तीनों column में पहले column में आपको इहाँ पे fill करना है आपका email id दोस्तो आप जैसे ही अपना Gmail यहाँ पे fill up करते हो तो उसके बाद आपके email id पे एक mail जाता है दोस्तो जिसमें कि आपको एक link दिया जाता है दोस्तो simply आप जैसे उस link पे click करोगे तो आपका यहाँ पे email id verify हो जाता है फिर आपको नीचे वाले column में अपना mobile number fill up करते हो mobile number fill up करने के बाद आपको mobile number पे एक OTP जाएगा दोस्तो उस OTP को आपको नीचे वाले option में यानि कि आपको column में यहाँ पे fill कर देना होता है दोस्तो जैसे आप यहाँ पे अपना fill up करते हो तो उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे पांच डबा दिख रहा है यानि चेक बॉक्स दिख रहा है दोस्तो इस पांचो चेक बॉक्स में पहले में बोला जा रहा है कि अगर आप एक minor नहीं है यानि कि आपका 18 वर्स नह है यानि कि अगर आपका कोई political person से relation नहीं है तो आपको simply इस पर क्लिक करना है दोस्तो चौथा में बोला जा रहा है कि अगर आप bank को बढ़ोदा के existing customer यानि कि पहले से customer नहीं है तो आपको इस fourth वाले option में क्लिक कर देना है दोस्तो उसके बाद सिंपली क्या करना है कि नीच है दोस्तो उसके रणा आपको अपना declaration form के लिए नीचे दिया हुआ है General Terms & Conditions आपको इसके उपर click करना है और इस पर click करने के बाद आपको नीचे में एक accept मिलता है दोस्तो आपको simply accept के ओपर click कर देना होता है इस पर accept करने के बाद नीचे आपको दिया हुआ है KYC terme तो आपको KYC Terms के उपर भी किलिक करना होता है उसके बाद आपको नीचे Accept के उपर किलिक कर लेना होता है दोस्त इतना करने के बाद चलिए हम लोग अपना पूरा Personal Detail यहाँ पर फिल कर देते हैं तो दोस्तो अब हमने यहाँ पर अपना OTP फिल कर दिया है तो चलिए हम लोग अब Next पे किलिक कर लेते हैं दोस्तो आगे जाने के बाद आपको Simply क्या करना होता है कि आप Second वाले Phase में Open हो जाते हो दोस्तो जिसमें कि आपको दो कॉलम देखने को मिलता है दोस्तो पहला कॉलम में आपको अपना Pen Card Number फिल करना होता है दोस्तो दोनों आधार कार यहाँ पे फिल करने के बाद आपको Simply नीचे दो चेक बॉक्स देखने को मिलेगा दोस्तो Simply आपको दोनों चेक बॉक्स के उपर किलिक कर देना है दोस्तो आप जैसे चेक बॉक्स के उपर आप किलिक करते हो दोस्तो simply आपको सारे details देख लेना है उसके बाद आपको यहाँ पे एक branch select करने के लिए बोला जाएगा तो दोस्तो जैसे कि मेरा एक कहीं branch है मतलब मेरे area में सिर्फ एक कहीं branch है उस branch मेरा automatically यहाँ पे select हो चुका है अगर आप बड़े metropolitan city में रहते हो तो आपको वहाँ पे 2-4 या 5 भी branch देखने को मिल जाते हैं अगर आप एक छोटे जगा से हो अगर आपका एक branch है तो वह automatically यहाँ पे fill हो जाता है दोस्तो नीचे फिर आपको एक process पे click कर देना है तो दोस्तो आप जैसे ही process पे click करते हो तो आपको यहाँ पे अपना personal detail फिल करना होता है तो दोस्तो चली हम लोग अपना personal detail यहाँ पे fill कर लेते हैं दोस्तो सबसे पहले आपको अपना father का title name यहाँ पे fill करना होता है उसकी बाद आपको father का first name और फिर निचले वाले column में आपका middle name यहाँ पे fill करना होता है दोस्तो उसकी बाद आपको last में father name यहाँ पे एक बार फिर से fill कर देना होता है उसकी बाद बत आती है कि निचला column म तो उसके बाद आपको अपना mother's name का title या फिल करना होता है उसके बाद आपको यहाँ पर फिल करना होता है उसके बाद आपको mother का last name फिल करके फिर नीचे में mother का full name यहाँ फिल करना होता है दोस्तो उसके बाद आपको अपना religion यहाँ पर select करना होता है उसके बाद आपको वाद आपको disability आपको select करना होता है उसके वाद आपका place of worth क्या है वो आपको select करना होता है आपका education कितना हुआ है वो आपको select करना होता है और उसके वाद आपको employment status यानि कि आप क्या हो अभी वो आपको select करना होता है दोस्तो उसके वाद आपको नीचे में आपका annual income होता है जो कि वो आपको fill कर देना होता है दोस्तो annual income में कम से कम आपको 90,000 से उपर ही देना होता है दोस्तो उसके बाद आपको category पे click करना होता है कि अगर आप general है या फिर जो भी है आपको यहाँ पे category पे select करके आप अपना देख सकते हो उसके अब आपको आपका occupation क्या है अगर आप एक student है तो student अगर आप एक student नहीं है तो आपको जो भी occupation है आप यहाँ पे select कर सकते हो उसके बाद दोस्तो आपका material status यहाँ पे पूछा जाएगा अगर आप एक साधि सुधा हो तो आपको यहाँ पे merit पे click करना है और अगर आप अभी single हो तो आपको single के ऊपर select कर लेना है दोस्तो ये सारी अपना personal detail fill करने के बाद आपको आपका nominee पुछा जाएगा तो दोस्तो अब आपको अपना nominee add करना है तो आपको yes पे click करना है और अगर आपको nominee add नहीं करना है तो आपको simply no के उपर किलिक कर देना है अगर आप no पे किलिक करते हो तो जब भी बविष्ट में आपको यहाँ पे जब केवाईसी करोगे तो वहाँ पे आपको अपना nominee add करना होता है तो इसके अच्छा है कि आप अभी ही कर लो तो आगे जा कर देना है दोस्तो उसके बाद nominee का name और उसका first name और फिर middle name और last name और उनका date of worth तीनों आपको यहाँ पे fill कर देना होता है दोस्तो तीनों fill करने के बाद अगर आपका और आपके nominee का address सेम होता है तो आपको नीचे वाले checkbox के उपर किलिक कर देना होता है दोस्तों अगर तो यह automatically आपका और आपके nominee का address सेलेक्ट कर लेता है तो आईए हम लोग सारा यहाँ पर fill कर लेते हैं तो दोस्तों अब आपको proceed के उपर किलिक कर देना है दोस्तों आप जैसे proceed के उपर किलिक करते हो तो अब आपको यहाँ पर additional service यहाँ पर पूछा जाएगा अगर आप debit card चाहते हो तो आपको इस पर किलिक करना है अगर आप internet banking करना चाहते हो तो इस पर किलिक करना है और फिर mobile banking या फिर SIM alert UPI या फिर checkbook सारा कुछ अगर आपको चाहिए तो सारे वाले checkbox पर आपको किलिक कर देना है उसके वाद आपको next के उपर किलिक कर देना होता है दोस्तों अब जैसे next के उपर किलिक करते हो तो अब आपको यहाँ पर अपना सारा कुछ basic details आपको देखने को मिल जाता है दोस्तो अगर अब भी आपको कोई यहाँ पर changes करनी है तो आप यहाँ पर अपना changes edit details पर किलिक करके सारा changes आप यहाँ पे कर सकते हो दोस्तों अगर आपका सारा कुछ यहाँ पे सही है तो आपको simply क्या करना होता है submit application के उपर किलिक कर देना है दोस्तों जैसे हैं आप submit application पे किलिक करते हो तो अब आपके सामने congregation का आपको एक icon देखने को मिल जाता है जहां कि आपको आपका PNR नंबर भी देखने को मिल जाता है दोस्तों अब आपका जो होता है account create हो चुका है अब आगे के लिए आपको KYC करना होता है दोस्तों KYC करने के बाद आपका simply account open हो जाएगा दोस्तों अगर आपको KYC करना नहीं आता है तो उसका में एक नए वीडियो लाने वाला हूँ